नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ बहुत अच्छे हैं। चलिए मेरे दोस्तों, मेंस की सीरीज में पेपर नंबर छह के एक और क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करते हैं मेरे प्यारे साथियों। सवाल दिया हुआ है कि प्रदेश में सौर ऊर्जा के समक्ष आने वाली चुनौतियाँ एवं उनके समाधान का वर्णन करें। तो इसका इंट्रो हम कैसे बनाएँगे भाई, कैसे इसके इंट्रो को हम लोग ऐड करेंगे? तो देखो, हमें लिखना क्या है, तो हमें लिखना है कि सौर ऊर्जा के समक्ष क्या-क्या चुनौतियाँ आ रही हैं, उन चुनौतियों के बारे में हमको डिस्कस करना है। तो पहले हम इंट्रो में दिखाएँगे कि देखो हमारा जो भारत है, ये भारत सर्वाधिक आबादी वाला, उत्तर प्रदेश भारत में सर्वाधिक आबादी वाला राज्य है, और जब सर्वाधिक आबादी वाला राज्य है तो ऊर्जा की खपत इसमें सबसे अधिक है। इसलिए प्रदेश के ऊर्जा संकट से बचाने के लिए किसकी आवश्यकता है? नवीकरणीय ऊर्जा पर विशेष बल दिया जा रहा है, और जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट कौन है? सौर ऊर्जा। या इसको ऐसा भी इंट्रो हम दिखा सकते हैं, ये लिख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश भारत की सर्वाधिक आबादी वाला राज्य है और यहाँ पर अभी तक ऊर्जा की आपूर्ति परंपरागत ऊर्जा के रूप से की जा रही थी, जिससे प्रदूषण की समस्या बढ़ती जा रही है। तो इस बढ़ती हुई आबादी के ऊर्जा की आपूर्ति करने के लिए नवीकरणीय ऊर्जा जो कि पर्यावरण के अनुकूल होती है उसको बढ़ावा दिया जा रहा है, जिसमें सौर ऊर्जा सबसे प्रमुख है। ये भी आप लिख सकते हो। अब राष्ट्रीय सौर ऊर्जा संस्थान के अनुसार उत्तर प्रदेश में 22.83 गीगावाट सौर ऊर्जा की क्षमता है, परंतु अद्यतन आंकड़ों के अनुसार प्रदेश में दो चार आठ पांच, दो हजार चार सौ पचासी मेगावाट सौर ऊर्जा का उत्पादन किया जा रहा है, जो ये प्रदर्शित करता है कि सौर ऊर्जा कई चुनौतियों से गुजर रही है। नहीं तो क्या हो जाता, हम ज्यादा बढ़ा लिए होते। जैसे भूमि की उपलब्धता का अभाव है, ग्रिड एकीकरण की समस्या है, वित्त पोषण और निवेश में पिछड़ापन है, जन जागरूकता और आय की कमी है, नीति नियामक संरचना का अभाव है, कौशल विकास एवं पिछड़ापन है, और सौर प्लांट का अत्यधिक महँगा होना भी है, सार्वजनिक आउटरीच में समस्या है, गुणवत्ता मानक का निर्धारक न होना है, इत्यादि समस्याओं के कारण कई सारी दिक्कतें आ रही हैं, जिसको दूर करके सौर ऊर्जा की उत्पादकता क्षमता अनुसार नहीं हो पा रही, जिसके कारण तो जिसको दूर करके क्या करेंगे, जिसको निवारण करके हम सौर ऊर्जा को बढ़ावा दे सकते हैं। जैसे इसके लिए क्या करना है, तो वैश्विक निवेश सम्मेलन में किसको बढ़ावा दिया जा रहा है, तो नवीकरणीय ऊर्जा पर बल दिया गया। जो हमारा इन्वेस्टर समिट हुई उसमें नवीकरणीय ऊर्जा पर बल दिया गया। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की तर्ज पर उसके मानकों के अनुसार सौर ऊर्जा को बढ़ावा दिया गया।
जन जागरूकता को बढ़ावा देना, कौशल विकास में सौर यांत्रिकीकरण हेतु प्रशिक्षण देना, सौर मित्र की भर्ती करना, सब्सिडी तथा सुलभ कर्ज देकर के सौर ऊर्जा को प्रोत्साहन देना, सौर ऊर्जा नीति का उचित क्रियान्वयन संचालन करना इत्यादि के माध्यम से और भी आप लिख सकते हो, सोलर रूफटॉप को बढ़ावा देना, सोलर सिटी के रूप में अयोध्या को विकसित करना, सोलह नगर निगमों को बढ़ावा देना, ये सारी चीज़ें लिख सकते हो। इसके माध्यम से दो तक भारत को ऊर्जा स्वतंत्र बनाने हेतु निरंतर प्रयत्नशील होकर नवीकरणीय ऊर्जा के सहारे सतत विकास 2030 को पूरा करते हुए पंचामृत के उद्देश्यों को पूर्ण कर रही है कौन? प्रदेश सरकार। और प्रदेश को हरित प्रदेश बनाकर हरित भारत के संकल्पना को पूर्ण कर रही है। कुछ ऐसा ही आपको लिखना है मेरे भैया। अगर इसी इतने बात को आप याद करके लिख दोगे तो भी आपको बहुत अच्छा नंबर मिलेगा। तो ये सवाल किस पर आधारित था? सौर ऊर्जा के समक्ष आने वाली चुनौतियाँ और उनके समाधान पर। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। जुड़े रहिए आशीष क्लासेस के साथ। Thank you. जय हिंद।